जय हिंद दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे आईपीएल में मुंबई इंडियंस के लिए खेलने वाले प्रतिभाशाली तेज गेंदबाज धवल कुलकर्णी के बारे में कुछ दिलचस्प फैक्ट्स। धवल कुलकर्णी का जन्म 10 दिसंबर 1988 को महाराष्ट्र के मुंबई शहर में हुआ था। उनके पिता सुनील कुलकर्णी हैं और माता का नाम प्रमिला है। धवल की एक छोटी बहन भी हैं, धनश्री कुलकर्णी। 3 मार्च 2016 को धवल कुलकर्णी ने फेमिना मैगजीन के लिए बतौर फैशन कोऑर्डिनेटर काम कर रही श्रद्धा खरपुड़े से शादी कर ली। धवल कुलकर्णी सबसे पहले विजय मर्चेंट ट्रॉफी से सुर्खियों में आए। युवा धवल उस समय मुंबई की अंडर 17 टीम के लिए खेल रहे थे। धवल के लगातार अच्छे प्रदर्शनों के चलते उन्हें 2007 में इंडिया की अंडर 19 टीम में श्रीलंका दौरे के लिए चुना गया। यूथ टेस्ट मैचों में धवल ने 3 पारियों में 6 विकेट लिए और एक दिवसीय मुकाबलों में भी उनका प्रदर्शन संतोषजनक रहा। श्रीलंका दौरे पर बेहतरीन प्रदर्शनों के चलते धवल कुलकर्णी को मुंबई की रणजी ट्रॉफी टीम में शामिल किया गया। अपने पहले ही सीजन में धवल ने टूर्नामेंट में सबसे ज्यादा 42 विकेट लेकर तहलका मचा दिया। इसके चलते धवल को न्यूजीलैंड दौरे के लिए भारतीय टेस्ट टीम में चुना गया, लेकिन उन्हें पदार्पण करने का अवसर नहीं मिला। 2008 में आईपीएल के पहले सीजन के लिए मुंबई इंडियंस टीम ने सबसे पहले धवल कुलकर्णी को 12 लाख के उनके बेस प्राइस में अपनी टीम में शामिल किया। 6 साल तक मुंबई इंडियंस के लिए 41 मैच खेलकर 42 विकेट लेने के बाद कुलकर्णी को राजस्थान रॉयल्स ने 2014 सीजन में 1 करोड़ 10 लाख की राशि में खरीदा और फिर 2016 में गुजरात लायंस टीम ने उन्हें 2 करोड़ की कीमत पर अपने दल का सदस्य बनाया। लेकिन इसके बाद धवल के फॉर्म में बढ़ती उम्र के साथ कुछ गिरावट आई और 75 लाख के प्राइस में उनकी मुंबई इंडियंस टीम में वापसी हुई और तब से वे यहीं बरकरार हैं। 2 सितंबर 2014 को धवल कुलकर्णी का इंग्लैंड के विरुद्ध एक दिवसीय पदार्पण हुआ। हालांकि भारत ये मैच जीत गया, लेकिन कुलकर्णी को एक भी विकेट नहीं मिला। इसके बाद धवल का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन इसी साल के नवंबर में श्रीलंका के विरुद्ध आया, जहां उन्होंने 10 ओवरों में मात्र 34 रन देकर 4 विकेट लिए। लेकिन रोहित शर्मा की 264 रन की महान पारी ने धवल के इस प्रदर्शन को लाइमलाइट लेने का मौका नहीं दिया। ये था इस वीडियो का अंत। क्रिकेट से जुड़े अन्य वीडियोस को देखने के लिए please subscribe to our channel. जय हिंद।